सिर्फ एक कप गेहूं के आटे और दो बूंद तेल से आज हम एक ऐसा नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे जिसके आगे समोसा कचौड़ी भी फेल हो जाएगी। खाने में ये इतना ज़्यादा टेस्टी और कुरकुरा होता है कि आप हमेशा इस नाश्ते को बनाकर खाना पसंद करेंगे। और अगर आप तला भुना खाने से परहेज़ करना चाहते हैं पर समोसा कचौड़ी देखकर मन नहीं मानता तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक मिक्सिंग बॉल में एक कप गेहूं का आटा ले लेना है। आटे को हम थोड़ा सा दरदरा करने के लिए इसमें एक चौथाई कप सूजी डालेंगे, तो आप रवा कोई सा भी पतला मोटा यूज कर सकते हैं। आटे के साथ सूजी को मिला लें। इसके बाद इसमें हम दो बड़े चम्मच जितना घी डालेंगे। आप घी की जगह पे तेल भी यूज़ कर सकते हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच हम इसमें कलौंजी डालेंगे, जिससे बढ़िया सा फ्लेवर आएगा इसमें। एक छोटी चम्मच हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे। आधी छोटी चम्मच अजवाइन को रब करके डाल दीजिए। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से आपस में मिला लीजिए। उसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और एकदम सख्त सा इसका डो तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं और सॉफ्ट भी नहीं, बस पूड़ी के आटे का जैसा हम डो तैयार करते हैं वैसा हम इसको गूँथ कर तैयार कर लेंगे। और डो को तैयार करने के बाद इसको हम 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देते हैं। और अब हम इस नाश्ते के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। तो पाँच से छः उबले हुए आलू को मैश करके लिया है। इसमें एक से दो हरी मिर्च डाल देंगे कटी हुई। आधी छोटी चम्मच इसमें हम चाट मसाला पाउडर डालेंगे। आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डाल दीजिए। थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरे धनिया की पत्तियाँ डाल दें। आधी छोटी चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दें। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल दीजिए और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए। और लीजिए हमारी आलू की स्टफिंग बन के तैयार है। अब तैयार किए हुए आलू के मसाले से थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। तो पहले ही हम सारे आलू के बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारी स्टफिंग से इस तरह से बॉल्स बना के रेडी कर लिया है। अब हमने जो डो को रेस्ट पे रखा था वो भी तैयार है। अब इसकी तीन बराबर लोइयाँ तोड़ लीजिए और फिर हम इसको रोल करेंगे। तो थोड़ा सा आटा डस्ट करके इसको बड़ी सी गोल पतली रोटी की तरह रोल कर लीजिए। तो देखिए मैंने इसको बड़ा सा रोल कर लिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा सफ़ेद तिल लगा लेंगे और थोड़ा सा हम इस पे बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और बेलन से इसको एक बार और रोल कर लेंगे ताकि जो सफ़ेद तिल और धनिया का पत्ता डाला हमने वो अच्छे से चिपक जाए इसके ऊपर। अब हम इसको छोटे-छोटे गोल गोल काटने हैं, तो इस तरह की कटोरी ले लीजिए जिससे आप इसको आसानी से कट कर सके और गोल गोल पूड़ी के आकार में इसको हम कटोरी से कट कर लेंगे। और कट करने के बाद आप एक पूड़ी को उठाइए और इसके अंदर हमने जो आलू की स्टफिंग तैयार की है वो इसके बीचों बीच रखकर इसे हमें सील कर देना है। तो इस तरह से सील करके इसको राउंड बॉल बना लीजिए। तो एकदम पतली सी लेयर से ये हमारा एकदम कुरकुरा क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार होता है। तो सारे नाश्ते को स्टफ़ करके मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है। अब इसे बनाने के लिए हम अप्पे पैन का यूज़ करेंगे। तो अप्पे पैन में घी या तेल डाल लीजिए, बस हल्का हल्का इसको ब्रश कर लेंगे और फिर हम एक एक करके ये नाश्ता इसके अंदर डाल देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसको एक तरफ से पहले सिकने देंगे। तीन से चार मिनट इसको एक तरफ से सिकने दें, फिर इसको हम रोटेट करते हुए चारों तरफ से पकाएंगे जब तक ये पूरी अच्छी तरह से क्रिस्पी नहीं हो जाता है। तो बीच-बीच में ध्यान रखिए आप इसको रोटेट करते हुए पकाएं और मीडियम टू लो फ्लेम पर ही पकाएं ताकि ये चारों तरफ से इवनली कुक हो और तभी ये एकदम कुरकुरा बन के तैयार होगा। तो बस देखा ना आपने, अप्पे पैन में हमारा ये बहुत ही शानदार नाश्ता बन के तैयार हो गया, एकदम कुरकुरा और क्रिस्पी। अब इसको आप प्लेट पर निकाल लीजिए और गर्मा-गर्म सर्व करें। तो तला भुना खाने से बचना चाहते हैं तो आप भी इस क्रिस्पी कुरकुरे नाश्ते को ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। आप मेहमानों को भी इसको खिला सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी ये नाश्ते की रेसिपी, आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी हमें ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे आपसे एक और नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।